हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है general characteristics of phylum Arthropoda. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Phylum Arthropoda लार्जेस्ट फाइलम है एनिमल किंगडम का और ये about 80% of total animals हैं। मीन्स जितने भी फाइलम हैं उनका 80% Phylum Arthropoda ही बनाता है। इसके अंदर 9 लाख स्पीशीज़ इंक्लूडेड हैं। अर्थ्रोज का मतलब है जॉइंटेड एंड पोडाज का मतलब है फुट। तो वो एनिमल्स जिनके अंदर जॉइंटेड फुट प्रेजेंट है आर्थ्रोपोडा के अंदर इंक्लूडेड है वो। तो स्टार्ट करते हैं with the characteristics. First of all body division. तो बॉडी डिवाइडेड है इनटू टू और थ्री पार्ट्स कार्ड टेजिमाटा। जब एनिमल की बॉडी डिवाइड होगी थ्री पार्ट्स में, उसके अंदर इंक्लूडेड होंगे हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमन, जैसे कि इंसेक्ट और मिलीपिड्स की बॉडी के अंदर होता है। लेकिन अगर वो दो पार्ट में डिवाइडेड है तो या तो वो सिफेलोथोरेक्स और एब्डोमन में डिवाइड होगी, जैसा कि क्रस्टेशियंस और एरेक्निड्स में होता है, या फिर वो हेड और ट्रंक में डिवाइडेड होगी, जैसा सेंटीपीड्स के अंदर होता है। तो सिफेलोथोरेक्स के अंदर फ्यूज्ड हेड और थोरेक्स होगा, जबकि उसकी जो ट्रंक है वो थोरेक्स और एब्डोमन इंक्लूड होगा उसके अंदर। सिमेट्री की बात करें तो बायलेटरल सिमेट्री है, ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर है और इसके अंदर organ organ system of organisation है। नेक्स्ट बात करते हैं हम बॉडी अपेंडेजेस की। तो मोस्ट ऑफ the जो आर्थ्रोपोड्स हैं उनके अंदर जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं, सिर्फ ओनिकोफोरन्स को छोड़कर। और जो बॉडी सेगमेंट है उनको पोडोमियर्स कहा जाता है। अपेंडेजेस मॉडिफाई हो जाते हैं according to function. For example water bugs के अंदर ये स्विमिंग में हेल्प करते हैं, हनी बीज के अंदर ये पॉलन कलेक्शन के लिए काम करते हैं, ग्रास हॉपर में जंप करते हैं, जंपिंग में हेल्प करते हैं। जैसा आपने ग्रास हॉपर देखा ही होगा तो उनकी जो मेटालेग्स होती हैं वो काफ़ी लॉन्ग होती हैं, उन्हें साल्टेटरी लेग कहा जाता है, जो कि जंपिंग में हेल्प करते हैं। अगर आपने प्रेइंग मैंटिस भी देखा है तो प्रेइंग मैंटिस क्या करता है, प्रे को पकड़ने के लिए अपने फोर लेग का यूज़ करता है। फॉर्फिकुला के अंदर ये डिगिंग का काम करते हैं, खुदाई का काम करते हैं, और कॉकरोच के अंदर ये रनिंग का काम करते हैं।
अगर हम एक्सोस्केलेटन की बात करें तो ज़्यादातर जो अर्थ्रोपोड्स हैं, उनकी बॉडी एक्सटर्नली कवर्ड है विद the स्केलराइज्ड एक्सोस्केलेटन, जो कि बना होता है काइटिनियस प्लेट से, जिन्हें स्केलराइट्स कहते हैं। ये स्केलराइट्स जॉइंट हैं एक दूसरे के साथ with the thin and flexible articular या फिर अर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन, जो कि इन जॉइंट्स को बेंडिंग और लोकोमोट करने का काम करती हैं। तो ये जॉइंट्स क्या करते हैं, लोकोमोशन में भी और बेंडिंग में भी हेल्प करते हैं। हर एक सेगमेंट के अंदर फोर स्केलराइट्स प्रेजेंट हैं, जिसमें से डोर्सल साइड पे जो प्रेजेंट होगा उसे टर्जम, जो वेंट्रल साइड पे प्रेजेंट होगा उसे स्टर्नम, और जो लेटरल साइड पे प्रेजेंट होगा उसे प्लूरा कहा जाता है। तो one dorsal, one ventral and two pleural, four sclerites हैं इसमें। कॉन्टिन्यू ग्रोथ के लिए जो एक्सोस्केलेटन है उसके अंदर पीरियोडिक मोल्टिंग होती है, जिसे कि एक्डाइसिस कहते हैं। और एक्डिसन एक हार्मोन है, उसकी वजह से जो इंसेक्ट्स हैं उनके अंदर एक्डाइसिस की प्रोसेस होती है। नेक्स्ट है बॉडी वॉल। तो आउटर मो आउटर मोस्ट जो एरिया है वो क्यूटिकल है, उसके नीचे एक सिंगल एपिडर्मिस है जो कि बेसमेंट मेम्ब्रेन पर है, और इसमें वॉलेंट्री मसल्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो ये फर्स्ट एनिमल हैं जिनके अंदर वॉलेंट्री मसल्स प्रेजेंट होते हैं फॉर the rapid contraction और rapid movement and locomotion. Next है एंडोस्केलेटन। तो ये फर्स्ट एनिमल है जिनके अंदर एंडोस्केलेटन प्रेजेंट होता है और जो कि एपोडिम का बना होता है। इनमें जो क्यूटिकल, आउटर क्यूटिकल है, सरफेस क्यूटिकल है, उसकी इनग्रोथ हो जाती है और जो फ्री प्लेट्स हैं जो कि बनी हुई हैं स्केलराइट और कनेक्टिव टिश्यूज़ की, उनसे इसका एंडोस्केलेटन बनता है। फॉर एग्जांपल टेंटोरियम जो कि कॉकरोच के हेड में प्रेजेंट है, एंडोस्टर्नाइट जो कि कार्टिलेज प्लेट है, और डायफ्राम जो कि काइटिनियस प्लेट होती है स्कॉर्पियन के अंदर। ये स्ट्रक्चर्स एक सरफेस प्रोवाइड करते हैं for the attachment of voluntary muscles. Next है बॉडी कैविटी। तो हमें पता है कि फाइलम एनालिडा से सिलोमेट की शुरुआत हो जाती हैं। तो ये ट्रू सिलोमेट्स हैं, लेकिन ये साइजोसिलोमेट हैं। इनका जो सिलोम है वो रिड्यूस्ड होता है और genital organ and excretory organ के चारों तरफ होता है। इनका जो सिलोम है वो हीमोसिल से रिप्लेस्ड होता है, जिसके अंदर ब्लड फील्ड होता है, इसलिए इन्हें हीमोसिलोमेट भी कहा जाता है। नेक्स्ट है गट। इसकी एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है और कॉइल्ड होती है, और बॉडी के कंपैरिजन में जो एलिमेंट्री कैनाल है उसकी लेंथ ज़्यादा होगी। माउथ और एनस अपोजिट एंड पे प्रेजेंट होते हैं और हमेशा डिफ्रेंशिएटेड होते हैं इनटू एक्टोडर्मल स्टोमोडियम, जिसे कि फोरगट कहा जाता है, एंडोडर्मल मेसेंट्रॉन मिडगट और एक्टोडर्मल प्रोक्टोडियम जो कि हाइंडगट है। इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल है तो वो माउथ से स्टार्ट होती है। अलग अलग इंसेक्ट्स या अर्थ्रोपोडा के पास डिफरेंट टाइप के mouth present mouth part present होते हैं। तो for example chewing type mouth part present होते हैं इन दी कॉकरोच, और ये माउथ पार्ट फीडिंग हैबिट के अकॉर्डिंग मॉडिफाई होते हैं। तो च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट प्रेजेंट होते हैं कॉकरोच के अंदर। Siphoning type mouth part present होते हैं बटरफ्लाई में। Sponging type mouth part present होते हैं हाउस फ्लाई में। Chewing and lapping type mouth part present होंगे हनी बी के अंदर। Pricking and chewing type mouth part present होते हैं मॉस्किटो के अंदर। तो नेक्स्ट है respiration. According to the habitat respiratory organs भी डिफरेंट होते हैं इन दी अर्थ्रोपोडा। इनके पास स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन है due to presence of thick body wall, जिसकी वजह से क्या होगा वो स्किन के थ्रू या बॉडी सरफेस के थ्रू रेस्पायर नहीं कर सकते और रिड्यूस होता है evaporation of the body water. तो गिल्स के थ्रू एक्वेटिक जो एनिमल हैं उनमें ब्रैंकियल रेस्पिरेशन होता है। For example in crustaceans like prawn and crab. Tracheal respiration होता है इन दी कॉकरोच, इनके अंदर ट्रैकिया प्रेजेंट है। सेंटीपीड, मिलीपीड और कुछ स्पाइडर्स के अंदर भी ट्रैकियल रेस्पिरेशन होता है। बुक लंग्स प्रेजेंट होते हैं in the scorpion and most of spiders. Book gills present होते हैं इन दी मीरोस्टोम्स, जैसे कि किंग क्रैब जिसका साइंटिफिक लाइमलस है। कुछ के अंदर रेस्पिरेशन होता है with the body surface, for example cypris. तो इसके अंदर दो डायग्राम है, एक साइक्लोप्स है, यहाँ लिखा भी हुआ है साइक्लोप्स, और दूसरा है साइप्रेस। साइक्लोप्स के अंदर रेक्टल रेस्पिरेशन होता है। नेक्स्ट है सर्कुलेशन। तो open type circulatory system present होता है, जिसमें बहुत सारे चैम्बर प्रेजेंट होंगे हार्ट के और डोर्सल साइड पे प्रेजेंट होगा। इसके अंदर पेयर्ड लेटरल अपर्चर प्रेजेंट होते हैं, जिसे कि ओस्टिया कहा जाता है। कॉकरोच के अंदर थर्टीन चैम्बर्ड हार्ट प्रेजेंट होता है और पेरिकार्डियम जो कि हार्ट को एनक्लोज करके रखती है। इनमें ब्लड कलरलेस होता है क्योंकि कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए इनके ब्लड को हीमोलिम्फ कहा जाता है। जो इनका ब्लड कार्पसल्स है वो ल्यूकोसाइट से रिजेंबल करते हैं, इसलिए इन्हें हीमोसाइट्स भी कहा जाता है और ये एक फैगोसाइट की तरह एक्ट करते हैं। कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर हीमोग्लोबिन या फिर हीमोसाइनिन प्रेजेंट होता है क्योंकि उनके अंदर ब्राइट ब्लू कलर का रेस्पिरेटरी पिगमेंट है। फॉर एग्जांपल लाइमलस। एक्सक्रीशन की अगर हम बात करें तो डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म के पास डिफरेंट टाइप के एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं। तो एंट्री एंटीनरी और ग्रीन ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं क्रस्टेशियंस के अंदर जो कि एक्वेटिक एनिमल्स हैं। मालफीजियन ट्यूब्यूल प्रेजेंट होते हैं इंसेक्ट्स के अंदर, सेंटीपीड और मिलीपीड्स के अंदर। कोक्सल ग्लैंड्स प्रेजेंट होंगे स्कॉर्पियन और and most of the spiders. जो एक्वेटिक फॉर्म होती है आर्थ्रोपोडा की वो अमोनोटेलिक होती है, फॉर एग्जांपल क्रस्टेशियंस। लेकिन जो टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स हैं वो यूरिकोटेलिक होती हैं, for example insects, centipedes, millipedes, scorpions etcetera. जो ओनिकोफोरन्स है जिसके अंदर सिर्फ एक ही एग्जाम्पल है पेरिपेटस, उसके अंदर नेफ्रीडिया है फॉर the excretion. ये जो पेरिपेटस है ये कनेक्टिंग लिंक का काम करता है in between the Annelida and Arthropoda. Next है एंडोक्राइन ग्लैंड। तो ये फर्स्ट एनिमल हैं जिनके अंदर एंडोक्राइन डेवलप है और मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ जैसे कि ecdysis, amount of blood sugar, rate of heart beat, skin coloration, calcification of endoskeleton, reproduction, ये सारे फंक्शन कंट्रोल करती हैं इनकी एंडोक्राइन ग्लैंड्स। इनके अंदर कुछ न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं और जो इंटरसेरेब्रल ग्लैंड्स हैं जो कि ब्रेन हार्मोन सिक्रेट करती हैं, कॉर्पोरा कार्डियाका प्रेजेंट है जो कि ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट करते हैं, कॉर्पोरा लाटा जो जुवेनाइल हार्मोन सिक्रेट करता है in the nymphal stage and gonadotrophic hormone secrete होता है in the adult form. Prothoracic gland present होती हैं जो कि एक्डाइसन हार्मोन रिलीज करती है कॉकरोच के अंदर ताकि उसमें एक्डाइसिस प्रोसेस हो सके।
नेक्स्ट है फेरामोन्स। तो ये फर्स्ट एनिमल हैं जो कि फेरामोन्स रिलीज करते हैं और ये फेरामोन्स क्या करते हैं, इंट्रा स्पेसिफिक केमिकल कम्युनिकेशन की फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। फेरामोन सेक्स अट्रैक्टेंट की तरह भी काम करते हैं इन द गिप्सी मॉथ और पाथ इंडिकेटर की तरह काम करते हैं in the for gaining worker ants और टेरिटरी मार्कर की तरह भी काम करते हैं। आपने देखा होगा कि जब चींटियाँ चलती हैं वो सिर्फ एक ही लाइन में चलती हैं, एक ही रो मेंटेन करके रखती हैं। अगर उनको हम डिस्टर्ब कर दें तो थोड़ी देर बाद वो फिर से एक रो बना लेती हैं और एक दूसरे के पीछे चलती रहती हैं। तो यही वजह है क्योंकि वो फेरामोन सिक्रीट करती हैं और एक दूसरे के पीछे वो चलती रहती हैं। नेक्स्ट है नर्वस सिस्टम। तो जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है आर्थ्रोपोडा के अंदर वो बना हुआ है circum oesophageal nerve ring, double ventral solid and ganglionated nerve cord से। ब्रेन डिफ्रेंशिएटेड है into three parts, protocerebrum, deutocerebrum and tritocerebrum में। नेक्स्ट है सेंस ऑर्गन। तो अलग-अलग, अ, जो आर्थ्रोपोड्स हैं according to habit and habitat उनके अंदर डिफरेंट टाइप के सेंस ऑर्गन प्रेजेंट हैं। तो कंपाउंड आई प्रेजेंट होती है इन द इंसेक्ट्स। इन जो इनकी कंपाउंड आई है वो बनी हुई है अ यूनिट ऑफ ओमेटिडिया जो कि इनको मोज़ाइक विजन में हेल्प करता है और ये एक छोटे से छोटे मोमेंट को भी नोट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम किसी बटरफ्लाई को पकड़ने जाते हैं तो वो हमारे हाथ लगाने से पहले ही उड़ जाती है क्योंकि उसके अंदर कंपाउंड आइज प्रेजेंट होती हैं और वो अपने आसपास का एरिया और अपने आसपास होने वाली एक्टिविटी को ईजिली डिटेक्ट कर लेती है। जो एक्वेटिक फॉर्म्स होते हैं जैसे कि प्रॉन, इनमें स्टेटोसिस्ट प्रेजेंट होता है एज ए हाइड्रोस्टेटिक ऑर्गन या फिर हम बैलेंसिंग ऑर्गन भी कह सकते हैं उसे। नेक्स्ट है हेड। कुछ इंसेक्ट सेंटीपीड मिलीपीड होते हैं जिनके अंदर एंटीना प्रेजेंट होते हैं उनके हेड के ऊपर, और इंसेक्ट्स के अंदर वन पेयर और जो क्रस्टेशियंस होते हैं उनमें two pair of antenna present है। सेंस ऑर्गन, एंटीना जो है एरेक्निड्स के अंदर एब्सेंट होते हैं, जैसे कि स्पाइडर और स्कॉर्पियन, इनके अंदर एंटीना प्रेजेंट नहीं होते। इनमें comb like sensory appendage, appendages present होते हैं जिसे पेक्टानाइज बोलते हैं, और ये मेल्स के लिए एक सुटेबल मेटिंग साइट प्रोवाइड करते हैं। हियरिंग के लिए कुछ स्पीशीज़ ऑफ, अ, स्कॉर्पियंस उनमें स्टेलाइड, अ, स्टाइलूड सॉरी कुछ स्पीशीज़ स्कॉर्पियन के कुछ स्पीशीज़ के अंदर हियरिंग के लिए स्ट्रिडुलेटिंग ऑर्गन प्रेजेंट होता है। कॉकरोचेस के अंदर सेंसिले प्रेजेंट होते हैं उनके एनल सेराई के ऊपर, और ग्रास होपर के अंदर मूलर्स ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं। रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट की बात करें तो जो अर्थ्रोपोड्स होते हैं जनरली यूनिसेक्सुअल या डायोशियस होते हैं लेपाज को छोड़कर, और ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं। गोनैड्स और गोनाडोडक्ट प्रेजेंट होती है पेयर्ड फॉर्म में। जो ज़्यादातर आर्थ्रोपोड्स हैं वो कॉपुलेटरी एक्ट शो करते हैं और कुछ स्पेशल गोनापोफाइसिस होता है इंसेक्ट्स के अंदर, गोनोपोड प्रेजेंट होते हैं मेल मिलीपिड में एज अ कॉपुलेटरी ऑर्गन। इनमें जो फर्टिलाइजेशन है वो इंटरनल होती है टेरेस्ट्रियल फॉर्म में और एक्सटर्नल हो सकती है in crustaceans which is aquatic animal, for example prawn. Generally arthropod oviparous होते हैं और उनके अंदर सेंट्रोलेसिथल एग होता है। Special in the insect centrolecithal egg का मतलब है कि सेंटर में ही योक प्रेजेंट होगा। कुछ फॉर्म्स विविपेरस भी हो सकती है, फॉर एग्जांपल स्कॉर्पियन। जो क्लीवेज है आफ्टर the zygote formation वो सुपरफिशियल होगी। डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकती है और इनडायरेक्ट भी हो सकती है। अगर तो डेवलपमेंट डायरेक्ट है तो एक यंग निम्फ बाहर निकलेगा, फॉर एग्जांपल कॉकरोच, और अगर डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है तो कुछ लार्वल फॉर्म्स होंगी। तो डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म के अंदर डिफरेंट टाइप के लार्वल फॉर्म्स हैं। फॉर एग्जांपल हाउस फ्लाई का जो लार्वा है वो मगट कहलाता है, बीटल्स के लार्वे ग्रब कहलाएंगे, मॉस्किटो में रिगलर लार्वा, ड्रैगन फ्लाई के अंदर nid larva and butterfly and moth के अंदर कैटरपिलर लार्वा होता है। कुछ क्रस्टेशियंस भी हैं जिनके अंदर लार्वल स्टेजेस होती है, जैसे कि नाइपिलस Zoea, Protozoa, Cypris, Mysis, Megalopa, Ellima and Phylosoma. जो ये लार्वल फॉर्म है इनके अंदर मेटामॉर्फोसिस होती है। तो मेटामॉर्फोसिस भी डिफरेंट टाइप की हो सकती है, जैसे कि पोरोमेटाबोली कॉकरोच के अंदर होती है, हेमीमेटाबोली होगी ड्रैगन फ्लाई के अंदर या फिर डैम्स फ्लाई के अंदर, होलोमेटाबोली होगी mosquitoes, house flies, moth and butterflies के अंदर। कुछ जो आर्थ्रोपोड्स हैं वो पेरेंटल केयर भी शो करते हैं।
और कुछ अर्थ्रोपोड्स पार्थिनोजेनेसिस की प्रोसेस से भी बनते हैं। फॉर एग्जांपल जो हनी बी है उनके अंदर अनफर्टिलाइज्ड एग से ड्रोन की फॉर्मेशन होती है और साइक्लिक पार्थिनोजेनेसिस बनते हैं से एफिड्स की फॉर्मेशन होती है। सो स्टूडेंट्स, हमने ये जनरल कैरेक्टर्स के बारे में पढ़ा आर्थ्रोपोडा के। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा with the help of diagram. Thank you students.